Hello friends, welcome to our YouTube channel Brain4Code Learning. तो आज का जो हमारा टॉपिक है iOS Application Development के अंदर, वो है किस तरीके से हमने एक custom CollectionView जो कि हमने images के साथ इम्प्लीमेंट किया है उसको हमने iOS के अंदर डेवलप करना है। मगर इस एग्जांपल के अंदर मैं आपको बताऊंगा कैसे आपने जो custom CollectionView है उसको रिस्पॉन्सिव बनाना है। रिस्पॉन्सिव से मेरा मतलब है कि आप एक ही डिज़ाइन को आईफोन 6 पे भी, आईफोन 7 पे भी, आईफोन 11, 12, 13 किसी भी आईफोन पे उसको जो है अडेप्ट करवा सकते हैं। चलिए, मेरे पास एक लाइव रनिंग एग्जांपल है, पहले मैं उसकी आपको वर्किंग दिखा देता हूँ, फिर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप बड़े ही इजी एंड सिंपल वे के साथ इस तरीके की जो एप्लीकेशंस हैं वो अपनी iOS devices के लिए Xcode के अंदर स्विफ्ट लैंग्वेज की हेल्प के साथ जो है वो डेवलप कर पाएंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने जो हेलमेट्स के रिलेटेड एक एप्लीकेशन का जो डिज़ाइन है वो CustomCollectionView की हेल्प के साथ यहाँ पे इम्प्लीमेंट किया है। और जो आप यहाँ पे एप्लीकेशन की रनिंग देख रहे हैं वो बेसिकली आईफोन 6 के अंदर है और आप देख सकते हैं किस तरीके से मेरे डिज़ाइन ने जो है आईफोन की स्क्रीन के अकॉर्डिंगली अपने आप को अडेप्ट किया है। तो चलिए मैं इसको स्टॉप करता हूं और अब इसी एप्लीकेशन को मैं आईफोन 10s पे रन करके आपको दिखाता हूं कि किस तरीके से वही एप्लीकेशन जो है प्रॉपरली अपने व्यू को जो है वो अडेप्ट करेगी according to the screen size. और इसको मैं रन कर देता हूं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एक ही एप्लीकेशन को जो है डिफरेंट डिफरेंट मोबाइल साइजेस के आईफोन्स के ऊपर जो है इसको रन करके आपको दिखाया है। सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे माउस का कर्सर और ये जो स्क्रीन है ये बेसिकली आईफोन 6 की स्क्रीन है, जिस पे आप देख सकते हैं जो CustomCollectionView है वो अपने रिस्पॉन्सिव डिज़ाइन के साथ बिल्कुल परफेक्टली यहाँ पे आपकी मोबाइल की स्क्रीन के साइज़ को मैच कर रहा है। और सेम एप्लीकेशन यहाँ पे जो मेरा मोबाइल का कर्सर आप देखिए ये है आईफोन 10s और यहाँ पे भी आपकी वही एप्लीकेशन जो है रिस्पॉन्सिव डिज़ाइन के कारण उसने जो स्क्रीन का साइज़ है वो अडेप्ट कर लिया है। और थर्ड नंबर पे आप देख सकते हैं यहाँ पे है आईफोन SE जिसकी स्क्रीन काफ़ी साइज़ में छोटी है और यहाँ पे भी रिस्पॉन्सिव डिज़ाइन होने के कारण आपका जो CustomCollectionView है उसने प्रॉपरली यहाँ पे स्क्रीन साइज़ को जो है वो अडेप्ट कर लिया है। तो यही है हमारी आज की आ, जो एप्लीकेशन जिसमें हमने CustomCollectionView को रिस्पॉन्सिव डिज़ाइन के साथ जो है वो इम्प्लीमेंट करना है। तो काफ़ी इम्पॉर्टेंट एग्जांपल है, काफ़ी सारी एप्लीकेशंस के अंदर इसकी आपको ज़रूरत पड़ेगी, तो इसको आपने केयरफुली जो है वो ध्यान से देखना है। तो चलिए आगे बढ़ने से पहले मैं आपको प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करने से पहले थ्योरी के रिलेटेड जो एक दो टर्म्स हैं वो आपको बता देता हूँ, क्योंकि ये आपके लिए जानना काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। आप इन टर्म्स को गूगल पे सर्च करके इनके बारे में और भी जो नॉलेज है और भी जो इन्फॉर्मेशन है वो गेन कर सकते हैं। तो सबसे पहले पता ही है आपको, इस एप्लीकेशन के लिए जो मैंने बिल्ट इन क्लास यूज़ की है वो है यूआई कलेक्शन व्यू। तो इसको डिज़ाइन इसी पर्पस के लिए किया गया है ताकि आप मैनेज कर पाएँ ordered collection of data items को और उन्हें प्रेजेंट कर पाएँ किसी कस्टमाइजेबल लेआउट के अंदर। और जो कलेक्शन व्यू है वो हमें काफ़ी फ्लेक्सिबल वे प्रोवाइड करता है ताकि हम जो कंटेंट है यूज़र को अच्छे से प्रेजेंट कर पाएँ। और जिस तरीके से आपका टेबल व्यू काम करता है उसी तरीके से जो कलेक्शन व्यू है वो किसी डेटा सोर्स से डेटा लेता है और उसे डिस्प्ले कर करवाता है उस डेटा को with the help of combination of cell layout and supplementary view. और चलिए कलेक्शन व्यू जो है, जब भी आपको कभी ग्रिड में डेटा को डिस्प्ले करवाना है या किसी कस्टम लेआउट के अंदर आपने डेटा को डिस्प्ले करवाना है तो आप आ, <clears throat> बिना किसी आ, चिंता के आप जो कलेक्शन व्यू है उसकी हेल्प ले सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, ये तो थी बातें थ्योरी के रिलेटेड। अब हम देखेंगे अब हम देखेंगे कि इस एग्जाम्पल को हमने प्रैक्टिकली किस तरीके से इम्प्लीमेंट करना है। तो चलिए सबसे पहले इस प्रोजेक्ट को मैं स्टॉप कर देता हूँ, इस पूरे प्रोजेक्ट को मैं क्लोज कर देता हूँ और एक बिल्कुल नए प्रोजेक्ट के साथ xcode के अंदर जो है इसकी डेवलपमेंट शुरू करते हैं। और यहाँ से अब हम सिलेक्ट करेंगे प्रोजेक्ट। अब हमने यहाँ पे सिंगल व्यू एप्लीकेशन को डेवलप करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब हमने यहाँ पे प्रोडक्ट का जो नेम है वो देना है, तो आप कोई भी अपने अकॉर्डिंगली जो प्रोडक्ट का नेम है वो यहाँ पे दे सकते हैं। तो मैंने इस तरीके से एक जो एप्लीकेशन का नेम है, प्रोजेक्ट का नेम है वो यहाँ पे रख दिया है। बाकी सेटिंग्स आपने डिफ़ॉल्ट रहने देनी है। जो लैंग्वेज हम यूज़ करेंगे आज की एग्जांपल को इम्प्लीमेंट करने के लिए वो हम करेंगे स्विफ्ट। और नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। अब आपने अपने लैपटॉप के अंदर जहाँ पे भी आपको अच्छा लगे आप एक फोल्डर जो है वो क्रिएट कर दीजिए। तो मैं यहाँ पे एक फोल्डर क्रिएट कर देता हूँ कुछ इस तरीके से।
तो सेम ही प्रोजेक्ट वाला जो नेम है वो यहाँ पे रख देते हैं और इसको क्रिएट कर देता हूँ इस प्रोजेक्ट को इस फोल्डर के अंदर। तो आप देख सकते हैं मेरा जो प्रोजेक्ट है वो यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। और अगर मैं आपको बिल्ड सेटिंग्स के अंदर दिखाऊं तो जो स्विफ्ट का वर्जन है मेरे पास वो है 5, और अगर बात करें xcode की तो वो है ये मेरे पास है 10.2.1। अगर आपके पास कोई इससे हायर वर्जन है तब भी आप इस एग्जांपल को इसी वे के साथ ईजिली जो है वो डेवलप कर पाएंगे। और फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल की वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के ऊपर हम डेली प्रोग्रामिंग के रिलेटेड जो video ट्यूटोरियल्स हैं उनके जो सबसे बढ़िया मेथड्स हैं वो अपलोड करते रहते हैं, जिससे आपको प्रोग्रामिंग सीखने और समझने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। और इन केस कहीं पे भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें यूट्यूब की वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं या फिर हमें डायरेक्टली ईमेल भेज सकते हैं। हम कोशिश करेंगे जितनी जल्दी हो सके आपका जो आ, क्वेरी का जो रिस्पॉन्स है वो रिप्लाई है वो आपको जितनी जल्दी हो सके दे पाएँ। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले इस एग्जांपल का जो ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है वो यहाँ पे हम तैयार करेंगे। तो उसके लिए हम मेन डॉट स्टोरी बोर्ड के अंदर जाएंगे और अपना जो इंटरफेस बिल्डर की हेल्प के साथ यहाँ पे जो लेआउट है इस एप्लीकेशन का वो यहाँ पे इम्प्लीमेंट करेंगे। तो फ्रेंड्स चलिए यहाँ पे सबसे पहले ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस जो है वो रेडी करते हैं। तो उसके लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे लाइब्रेरी के ऊपर और यहाँ पे सर्च करेंगे CollectionView, और इस CollectionView को मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ अपने स्टोरी बोर्ड के ऊपर। अब हमने इस CollectionView के जो कंस्ट्रेंट्स हैं वो सेट करने हैं ताकि ये जो CollectionView है ये पूरे की पूरी जो मोबाइल की स्क्रीन है उसकी जो स्पेस है उसको ऑक्यूपाई कर पाए। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ 0 0 0 0 और ये चार न्यू कंस्ट्रेंट्स जो हैं वो आपने ऐड करने हैं और इस कंस्ट्रेंट्स टू मार्जिन वाले चेकबॉक्स को आपने अनचेक करना है। तो मैं यहाँ पे इसको अनचेक कर देता हूँ और ऐड कर देता हूँ इसे एज ए कंस्ट्रेंट्स। और चलिए अब हमने इस CollectionView का जो सेल का साइज़ है साइज इंस्पेक्टर के थ्रू यहाँ पे हमने रखना है 195 बाय 172। तो इस तरीके से आप इसका साइज़ अपने अकॉर्डिंगली रख सकते हैं और आप चाहें तो यहाँ पे मैं 200 बाय 200 भी कर सकता हूँ। चलिए 200 बाय 200 कर देते हैं।
अब हमने आ, इस कलेक्शन व्यू सेल को सिलेक्ट करना है और इसके आइडेंटिटी इंस्पेक्टर के अंदर जाना है और इसके आइडेंटिफायर का जो नेम है वो सेट करना है। तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ सेल। अब हमने इस कलेक्शन यहाँ पे एक नई फाइल ऐड करेंगे और ये फाइल होगी कोका टच क्लास। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे जो सुपर क्लास हमने यूज़ करनी है वो है U I collection view cell class और ऊपर जो क्लास का नेम है वो आप अपने अकॉर्डिंगली कोई भी नेम यहाँ पे रख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे रख देता हूँ माई CollectionView सेल क्लास और नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं और अब हम यहाँ पे क्रिएट कर देते हैं इसे प्रोजेक्ट के अंदर। तो चलिए आप देख सकते हैं मेरी जो माई CollectionView सेल क्लास है वो यहाँ पे बन चुकी है। अब इसको हमने बाइंड करना है अपने कलेक्शन व्यू सेल के साथ। तो उसके लिए मेन डॉट स्टोरी बोर्ड में चलते हैं और अब आपने यहाँ पे माई कलेक्शन व्यू जो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी जो सेल क्लास है इसको सिलेक्ट करेंगे। अब हमने आइडेंटिटी इंस्पेक्टर के अंदर जाना है और यहाँ पे जो क्लास आपने क्रिएट की थी, जैसे ही आप ड्रॉप डाउन एरो के ऊपर क्लिक करेंगे क्लास का नेम जो है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाएगा। आपने सिलेक्ट करना है और एंटर प्रेस करना है। चलिए जो नई क्लास थी उसकी कनेक्टिविटी जो है वो हो चुकी है। अब हमने इस सेल के अंदर जो इमेज है हमारी वो इंसर्ट करनी है, मगर उससे पहले आपके पास जो इमेजेस हैं हेलमेट्स के रिलेटेड वो होनी चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने सभी हेलमेट्स की जो इमेजेस हैं वो इंटरनेट से गूगल पे सर्च करके जो है वो इस तरीके से डाउनलोड की हुई हैं। तो इसको हमने इस असेस्ट फोल्डर के अंदर यहाँ पे ऐप आइकॉन के नीचे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे इसको ओपन करता हूँ। इन सारी इमेजेस को माउस की हेल्प के साथ सिलेक्ट करते हैं और इन्हें ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं इस असेस्ट फोल्डर के अंदर। तो चलिए आप देख सकते हैं मेरी सारी की सारी इमेजेस जो हैं वो यहाँ पे आ चुकी हैं। अब हमने मेन डॉट स्टोरी बोर्ड में जाना है और इसको थोड़ा सा और बड़ा कर देते हैं ताकि ये सेंटर में आ जाए। यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ा सा इसका साइज इंक्रीज करने पे ये जो सेल है वो सेंटर में आ चुका है। और अब हमने लाइब्रेरी के थ्रू यहाँ पे सर्च करना है इमेज व्यू और इस इमेज व्यू को इस सेल के अंदर ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे। अब हमने इस इमेज का जो कंस्ट्रेंट्स हैं वो सेट करने हैं ताकि ये सेल की सारी की सारी जो स्पेस है उसको ऑक्यूपाई कर पाए। तो मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ नए कंस्ट्रेंट्स। चारों साइड्स पे मैं ज़ीरो ज़ीरो यहाँ पे एंटर करूँगा और इन चारों कंस्ट्रेंट्स को ऐड करूँगा इस इमेज के ऊपर। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से इमेज मेरी आ चुकी है। अब हम यहाँ पे जो एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर है उसके थ्रू एक इमेज जो हेलमेट की है वो लगा के देख लेते हैं ताकि आपको पता चल पाए किस तरीके से इमेज जो है वो यहाँ पे डिस्प्ले होती है। तो चलिए इमेज हमारी यहाँ पे प्रॉपरली आ चुकी है। अब हमने इस CollectionView के delegate एंड डेटा सोर्स दोनों ही सेट करने हैं, तो उसके लिए CollectionView को सिलेक्ट करेंगे, कीबोर्ड पे कंट्रोल की को प्रेस करते हुए इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे यहाँ पे येलो डॉट के ऊपर और यहाँ से सिलेक्ट करेंगे डेटा सोर्स। फिर से कंट्रोल की को प्रेस करते हुए यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप और यहाँ से सिलेक्ट करेंगे delegate. तो चलिए डेटा सोर्स एंड delegate दोनों ही सेट हो चुके हैं। अब हमने इस CollectionView का एंड इस इमेज का जो आ, यहाँ पे जो आ, आपने यहाँ पे बनाना है इसका आ, मैं आपको बता देता हूँ। इसको माई CollectionView को सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल की को प्रेस करते हुए यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे। इसका जो आईबी आउटलेट है वो हमने क्रिएट करना है। तो जो CollectionView का आईबी आउटलेट है वो हम इस view controller के अंदर जो है वो क्रिएट करेंगे। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ माई CollectionView. इस तरीके से आप नेम कोई भी दे सकते हैं। और अब हमने इस ऑटोमेटिक की जगह पे मैनुअल के थ्रू यहाँ पे ओपन करनी है अपनी class my CollectionView cell class. और यहाँ पे अब हम इस इमेज का जो आईबी आउटलेट है वो क्रिएट करेंगे। इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं यहाँ पे और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ माई इमेज व्यू इस तरीके से। चलिए इसको भी कनेक्ट कर देते हैं। दोनों ही आईबी आउटलेट्स यहाँ पे हमारे बन चुके हैं। अब हमने कोडिंग की तरफ जाना है और कोडिंग काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। आपने बड़े ध्यान से यहाँ के कोडिंग की तरफ जो है वो केयरफुली इसको आ, देखना है। तो मैं स्टैंडर्ड जो अपना आ, यहाँ पे एडिटर है उसके अंदर चलता हूँ और यहाँ पे इस एक बार सारे प्रोजेक्ट को यहाँ पे सभी फाइल्स को सेव कर देता हूँ ताकि कोडिंग के वक्त उनकी जो कॉन्फ़िगरेशन है वो रिफ्लेक्ट कर पाए। तो अब हमने जो कोडिंग करनी है इसे view controller के अंदर करनी है। साइड वाले पैनल्स को मैं हाइड कर देता हूँ और सबसे पहले यहाँ पे एक हमने जो डेटा सोर्स है उसके लिए जो एक एरे है इमेजेस की वो यहाँ पे क्रिएट करनी है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ हेलमेट इमेजेस। और अब हमने यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर जितनी भी हमारी इमेजेस है यहाँ पे इन सभी के जो नेम्स हैं एज ए एरे के एरे के एलिमेंट की तरफ जो है वो लिखने हैं। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ हेलमेट, सेम नेम आपने लिखना है वन, यहाँ पे हेलमेट टू। तो जो भी आपने इमेजेस के नेम लिए होंगे वो सभी नेम्स यहाँ पे आपने लिखने हैं।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने कोडिंग पहले से की हुई है, तो मैं यहाँ पे इसको कंट्रोल वी के थ्रू पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ पे कमांड वी के थ्रू सॉरी पेस्ट कर देते हैं। यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास जो इमेजेस थी वो थी हेलमेट वन से लेके हेलमेट सिक्सटीन तक। तो वही सेम यहाँ पे आप देख सकते हैं हेलमेट वन से लेके हेलमेट सिक्सटीन तक मैंने इमेजेस जो हैं वो यहाँ पे यूज़ की हैं। तो चलिए अब हमने जो अपना यहाँ पे कलेक्शन व्यू को इम्प्लीमेंट करने के लिए उसके दो प्रोटोकॉल्स को यूज़ करेंगे। तो सबसे लास्ट में चलते हैं इसी फाइल के अंदर और यहाँ पे एक्सटेंशन को यूज़ करेंगे, एक्सटेंशन view controller, और यहाँ पे दो प्रोटोकॉल्स हम यूज़ करेंगे, UI CollectionView data source और उसके साथ UI CollectionView delegate. अब हमने यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रोटोकॉल्स यूज़ किए हैं, तो इनको कंफर्म करने के लिए, इनके ऊपर खरा उतरने के लिए आपको इनके जो कंपलसरी मेथड्स हैं वो कोड करने पड़ते हैं। तो मैं यहाँ पे जैसे ही फिक्स पे क्लिक करूँगा, जो कंपलसरी मेथड्स हैं वो यहाँ पे आ चुके हैं। तो ये बेसिकली प्रोटोकॉल्स के जो स्टब हैं इनको यूज़ करना काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। तो सबसे पहले कलेक्शन व्यू का फंक्शन है जिसमें आप पैरामीटर देख सकते हैं कि नंबर ऑफ आइटम्स जो हैं हर एक सेक्शन में कितनी होनी चाहिए। तो यहाँ पे मैं रिटर्न करूँगा जितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स हमारी हेलमेट इमेज एरे के अंदर हैं उतने एलिमेंट्स ही हमारे आइटम्स ही हमारी कलेक्शन व्यू के अंदर जो है वो होनी चाहिए। अब हमने सेकंड जो कलेक्शन व्यू का जो फंक्शन है इसमें आप पैरामीटर देख सकते हैं सेल फॉर आइटम ऐड। तो इसमें हमने हर एक सेल में डेटा किस तरीके से डिस्प्ले करवाना है उसकी कोडिंग करनी है। तो मैं यहाँ पे डी क्यू रीजनेबल सेल जो है वो मेथड यूज़ करूँगा, आइडेंटिफायर में सेल लिखूँगा, इंडेक्स पाथ, और अब हम इसको टाइप कास्ट करेंगे माई CollectionView सेल क्लास के थ्रू। अब आप कहेंगे यहाँ पे हमने आ, सेल जो आइडेंटिफायर का नेम है वो कहाँ से यूज़ किया, तो आप देख सकते हैं जब हमने यहाँ पे सेल क्रिएट किया था तो उसके आइडेंटिटी इंस्पेक्टर के अंदर हमने आइडेंटिफायर का नेम सेल लिखा था। तो जो नेम यहाँ पे हमने लिखा है वही नेम अब आपको कोडिंग के अंदर जो है वो यूज़ करना पड़ेगा। अब मैं यहाँ पे सेल के थ्रू उसकी माई इमेज व्यू को फेच करूँगा, उसकी इमेज को सेट करूँगा। इमेज कहाँ से आएगी, यूआई इमेज का जो नेम्ड पैरामीटर है वो हम यूज़ करेंगे और डेटा आएगा हेलमेट एरे में से। कौन सा डेटा, वो हम इंडेक्स पाथ डॉट रो के थ्रू यहाँ पे फेच करेंगे कुछ इस तरीके से। अब हमने सेल की जो लेयर है उसका बॉर्डर कलर हमने सेट करना है, तो वो हम करेंगे यहाँ पे कलर करेंगे ग्रे। आप कलर कोई भी यहाँ पे कर सकते हैं, तो उसको सीजी कलर के थ्रू कन्वर्ट करेंगे। सेल की जो लेयर है उसका जो बॉर्डर की जो विड्थ है वो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे 0.5, और सेल की जो लेयर है उसका जो कॉर्नर रेडियस है उसको हम यूज़ करेंगे यहाँ पे 20, और सेल को करेंगे यहाँ पे क्लिप टू बाउंड, उसको करेंगे ट्रू। और लास्ट में हमने रिटर्न करना है सेल का जो ऑब्जेक्ट है उसको। अब अगर मैं इसको रन करूं तो आप देख पाएंगे कि अभी हमारी जो एप्लीकेशन है वो रिस्पॉन्सिव नहीं बनी यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं इसको एक बार स्टॉप कर देता हूँ और यहाँ पे आईफोन टेन एस हम सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे टेन एस कर देता हूँ और अब इसको दोबारा से रन करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी एप्लीकेशन जो है वो रन हो चुकी है और यहाँ पे जो डेटा है वो ग्रिड की तरह यहाँ पे डिस्प्ले नहीं हुआ है, और क्योंकि हमने जो फ्लो लेआउट है वो यहाँ पे यूज़ नहीं किया था, जिससे हमने हर एक रो को दो कॉलम्स में डिवाइड करना था और वो भी रिस्पॉन्सिव। तो उसके लिए चलिए यहाँ पे एक delegate और यहाँ पे ऐड करते हैं, UI collection view delegate flow layout. और अब हमने इसके जो प्रोटोकॉल्स के जो इम्पोर्टेंट यहाँ पे मेथड्स हैं वो यूज़ करने हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे इंटर आइटम स्पेसिंग जो है वो हम यूज़ करेंगे, मिनिमम इंटर, इस तरीके से जैसे ही आप लिखेंगे इंटर आइटम स्पेसिंग जो हमारा मेथड है वो यहाँ पे बनेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं मिनिमम इंटर आइटम स्पेसिंग, कहने का मतलब दो जो कॉलम्स हैं उनमें जो स्पेस होनी चाहिए वो कितनी होनी चाहिए, यहाँ पे हम करेंगे 10। और इसी तरीके से हमने मिनिमम लाइन स्पेसिंग जो है वो यूज़ करना है। यहाँ पे मेथड आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है minimum line spacing section at, तो यहाँ पे हम रिटर्न करेंगे 15। अब हमने क्योंकि हर एक रो को दो कॉलम्स में डिवाइड करना है तो उसके लिए एक मेथड और यूज़ करेंगे, वो हम करेंगे यहाँ पे size for item. Enter press करना है आपने। यहाँ पे देखिए जो CollectionView का फंक्शन है वो यहाँ पे बन चुका है और यहाँ पे लिखा हुआ है साइज फॉर आइटम एट। तो यहाँ पे अब हमने सबसे पहले एक ऑब्जेक्ट यूज़ करेंगे फ्लो लेआउट, वो किस तरीके का होगा, CollectionView flow layout as a use करेंगे यहाँ पे UI CollectionView flow layout। चलिए अब हमने यहाँ पे <clears throat> एक और स्पेस नाम का जो सीजी प्लॉट ऑब्जेक्ट है वो यूज़ करना है। तो यहाँ पे अब हम यूज़ करेंगे फ्लो लेआउट की अगर कोई भी आ, मिनिमम इंटर आइटम स्पेसिंग है वो यूज़ करे, अगर कुछ नहीं है तो यहाँ पे उसकी जो वैल्यू है वो ज़ीरो यूज़ करेगा। कंडीशनल स्टेटमेंट जो है वो हमने यहाँ पे यूज़ की है। फिर से फ्लो लेआउट यूज़ करेंगे और उसकी यूज़ करेंगे सेक्शन इंसेट की जो लेफ़्ट की वैल्यू है वो यूज़ करेंगे यहाँ पे, और अगर नहीं है वैल्यू तो यहाँ पे हम 0.0 यूज़ करेंगे। फिर से हमने इसको प्लस करना है फ्लो लेआउट, और अब हम सेक्शन इंसेट की जो राइट वाली वैल्यू है इसको एक बार सेव कर लेते हैं यहाँ पे। तो फ्लो लेआउट मैंने यूज़ कर दिया, यहाँ पे यूज़ करेंगे, हाँ इसको देख लेते हैं क्या दिक्कत है। तो अब हमने यहाँ पे फिर से यूज़ करेंगे flow layout dot section inset dot, यहाँ पे इसको इस तरीके से कर देते हैं क्वेश्चन मार्क, और यहाँ पे जो वैल्यू है वो यूज़ करेंगे हम राइट साइड वाली, और अगर वो नहीं है वैल्यू तो यहाँ पे यूज़ करेंगे 0.0। चलिए यहाँ पे हमने आ, स्पेस जो है वो कंसिडर कर ली है। अब हमने इस स्पेस को जो है यहाँ पे यूज़ करना है एज ए जो सेपरेटर है उसकी वैल्यू जो है वो यहाँ पे डिटेक्ट करनी है। तो यहाँ पे हम करेंगे size equal to C G float, तो चलिए यहाँ पे साइज़ को हम यूज़ करेंगे माई CollectionView कुछ इस तरीके से, डॉट उसका फ्रेम और उसके बाद में उसकी साइज़ के थ्रू उसकी जो विड्थ की वैल्यू है वो यहाँ पे यूज़ करेंगे और माइनस करेंगे उसमें से जो स्पेस थी वो जो हमारे पास आई थी मिनिमम इंटर आइटम स्पेसिंग को ऐड करके left and right section inset के थ्रू। और अब हमने उसको डिवाइड करना है क्योंकि हमने दो कॉलम्स यहाँ पे यूज़ करने हैं, तो यहाँ पे उसको डिवाइड करेंगे 2.0 से, और यहाँ पे अब हमने रिटर्न करना है सी जी साइज़ कुछ इस तरीके से, और उसकी जो विड्थ एंड, आ, हाइट है वो यहाँ पे साइज एज ए साइज यहाँ पे रिटर्न करेंगे, क्योंकि हमने उसको इक्वल साइज में जो है वो डिवाइड करना है, आ, हर एक सेल को, हर एक कॉलम को। तो चलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कोडिंग मेरी हो चुकी है और ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस मैंने यहाँ पे कर दिया है कंप्लीट। अब हमने इसको रन करना है और देखते हैं किस तरीके से इस एप्लीकेशन की जो आउटपुट है वो हमें नज़र आती है। तो मैं इसको एक बार रन कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं मेरा जो सिमुलेटर है वो रन हो चुका और यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रॉपरली जो ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है वो यहाँ पे बन चुका है। CollectionView ने डेटा को एज ए ग्रिड की फॉर्म में यहाँ पे डिस्प्ले करवा दिया और हर एक जो यहाँ पे आप देख सकते हैं हर एक जो यहाँ पे सेल है वो प्रॉपरली यहाँ पे हमारा जो है वो डिस्प्ले हो चुका है। आ, चलिए अब थोड़ी सी यहाँ पे स्पेस जो है वो दे देते हैं लेफ्ट एंड राइट में, देखते हैं क्या यहाँ पे निकल के आता है। तो मैं यहाँ पे CollectionView को सिलेक्ट करूँगा, साइज इंस्पेक्टर के अंदर जाऊँगा, यहाँ पे जो लेफ्ट एंड राइट है वो यहाँ पे 5 कर देता हूँ और इसको दोबारा से रन करते हैं और अब देखते हैं किस तरीके से थोड़ी सी एप्लीकेशन में जो चेंजेस हैं वो आती हैं। तो अब आप देखेंगे जो यहाँ पे लाइंस थी जो नज़र नहीं आ रही थी कि लेफ़्ट और राइट साइड पे, वो यहाँ पे प्रॉपरली नज़र आ चुकी हैं। अब मैं इसको किसी छोटी स्क्रीन पे भी रन करके दिखा देता हूँ आपको एप्लीकेशन को, ताकि आपको पता चल पाए कि ये जो डिज़ाइन है ये रिस्पॉन्सिव है, किसी भी आ, स्क्रीन साइज़ के अकॉर्डिंगली ये अपने आप को अडेप्ट कर सकता है। तो इसको मैं फाइव एस जो मोबाइल है आईफोन उस पर रन करके देखता हूँ और इसको मैंने रन कर दिया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सिमुलेटर जो है वो रन हो चुका और यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रॉपरली जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पे डिस्प्ले हो चुकी है। और इसी एप्लीकेशन को अब मैं आपको आईपैड पे भी दिखा देता हूँ रन करके, ताकि वहाँ पे भी आपको पता चल पाए। तो मैंने इसको आईपैड पे रन कर दिया है इस तरीके से। तो आप देख सकते हैं मेरी जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पे जो आईपैड है उस पर भी रन हो चुकी है और प्रॉपरली उसी वे के साथ जो डेटा है वो यहाँ पे डिस्प्ले हो चुका है। हर एक कॉलम को उसने प्रॉपरली डिवाइड कर दिया है, यहाँ पे हर एक रो को दो कॉलम्स में डिवाइड कर दिया है और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया जो रिस्पॉन्सिव एप्लीकेशन है वो हमने यहाँ पे डिज़ाइन किया है। तो फ्रेंड्स, आज आपने सीखा कि कैसे CollectionView को एज ए रिस्पॉन्सिव आप एप्लीकेशन के अंदर एम्बेड कर सकते हैं। अगर आपको एप्लीकेशन अच्छी लगी है तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप और भी वीडियोस हमारे चैनल के ऊपर इसी तरीके से देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं नई वीडियो इस चैनल के ऊपर अपलोड करूं तो उसका जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास पहुंच पाए। तो इसी तरीके से आ, हमारे जो चैनल के साथ आप जुड़े रहिए, सीखते रहिए। Thanks friends for watching our videos. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर किसी नए टॉपिक के साथ। तब के लिए बाय बाय।